Hey guys, welcome to Resource Point. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं UPSC Mains 2020 की जीएस पेपर टू। तो जीएस पेपर वन और एसी की भी यहाँ पे हम लोग ने डिस्कशन की है, देखा है कि क्वेश्चन कैसे आए हैं, कहाँ से आए हैं और किस किस पे आपको ज़्यादा फोकस करना है। इसको मैं डिस्कस करने के बाद एक आपका अलग से वीडियो आएगा जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि क्योंकि मैं यहाँ पे विजन आईएएस मैगजीन डील करती हूँ और करंट अफेयर्स जो है उस पर ज़्यादा पकड़ बनवाने के लिए मैं हमेशा आप लोग को सजेस्ट करती हूँ कि करंट अफेयर्स को पकड़ के चलिए तो आपको किसी भी तरीके के किसी भी स्टेजेस ऑफ एग्जाम में कहीं भी प्रॉब्लम फील नहीं करना पड़ेगा। तो इसलिए मैं यहाँ पे आपको बताऊंगी कि जी एस वन और जी एस टू कंबाइन करके कितने क्वेश्चंस यहाँ पे करंट अफेयर्स से आए और कैसे अगर आप लोग विजन आईएएस मंथली मैगजीन को फॉलो करके चलते हो तो आपका कैसे मेंस में भी कवर अप हो जाता है वो सारे टॉपिक, ठीक है। तो वो आपका इसके बाद आपको देखने को मिलेगा। अभी इसके बारे में देख लीजिए। और यहाँ पे ये भी पेपर आपका 250 मार्क्स का होता है, S A 250 marks, G S one two fifty marks और G S, G S two two fifty marks. तीन घंटे आपको दिए जाएंगे। और इसमें भी वही चीज़ है जैसे कि हम लोग जी एस वन में देखे थे कि क्वेश्चंस आपके हिंदी या इंग्लिश दोनों में होंगे, कंपलसरी होंगे क्वेश्चंस। और फर्स्ट टू टेन क्वेश्चंस जो है वो 150 वर्ड्स में लिखना है और 11 टू 20 क्वेश्चंस यहाँ पे 250 वर्ड्स में लिखना है। सेम पैटर्न है जैसे जी एस वन में है वही फॉलो किया जा रहा है जी एस टू में, ठीक है। सो वन टू टेन यहाँ पे 150 वर्ड्स में लिखना है, it means कि 10 मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे। और 11 टू 20 क्वेश्चन जो 250 वर्ड्स में लिखना है वो आपका 15 मार्क्स का क्वेश्चन होगा, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ कि सिलेबस क्या है जी एस टू पेपर का। जी एस टू पेपर में क्या क्या आपसे पूछा जाता है, कौन कौन से सब्जेक्ट है। सबसे पहला आपका यहाँ पे गवर्नेंस है, उसी के साथ कॉन्स्टिट्यूशन है, उसी के बाद आपको पॉलिटी देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखो, वन सेकेंड ये क्या हो गया, <laughs> पॉलिटी, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखो कि सोशल जस्टिस है आप लोग का और साथ ही साथ आपका इंटरनेशनल रिलेशन है। तो इतने सब्जेक्ट है जो कि आपको जी एस टू पेपर में देखने को मिलेगा। आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, there is a need for simplification of procedure for disqualification of person found guilty of corrupt practices under the Representation of People Act, comment करना है। It means कि क्या यहाँ पे ज़रूरत है कि हम लोग इस बार देख रहे थे कि बहुत ज़्यादा डिस्क्वालिफिकेशंस हो रहा था। एमपी एमएलए का आप देखोगे हर एक स्टेट में अलग से, साथ ही एमपी का भी देखने को मिलता है कि डिस्क्वालिफिकेशन होता है। बट डिस्क्वालिफिकेशन करने के लिए जो क्राइटेरिया होते हैं वो बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा कि थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स आपको समझना होगा। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि क्या ये ज़रूरी है कि जो डिस्क्वालिफिकेशन का प्रोसीजर है उसको सिंप्लीफाई करना है, प्रोसीजर, ठीक है, प्रोसीजर को सिंप्लीफाई करने की ज़रूरत है, और वो भी किस कानून के तहत, तो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के तहत। अब ये आपका क्वेश्चन पूछा गया है, ये आपका करंट अफेयर्स है, ठीक है, ये आपको देखने को मिलेगा। कॉन्स्टिट्यूशन से ये क्वेश्चन पूछा गया, तो ध्यान रखिएगा ये टेन मार्क्स का है। नेक्स्ट आते हैं सेकंड क्वेश्चन में, रिसेंट जो अमेंडमेंट किया गया है राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट में, यहाँ पे आपका दिखाने का कोशिश किया गया है कि जो इन्फॉर्मेशन कमीशन है उनके इंडिपेंडेंस और ऑटोनॉमी का इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। तो चीफ इन्फॉर्मेशन कमीशन है जिनके ऊपर आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे अमेंडमेंट किया गया है जिसके थ्रू ये कहा गया कि ये जो बॉडी है अब ये गवर्नमेंट के अंदर काम करेंगे। तो ये आपका अगेन करंट अफेयर्स में था।
जो कि ये न्यूज़ में था, chief information commission, information commission, ये सब जो है राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट को अमेंड करने के बाद जो है इस इनके इंडिपेंडेंस और ऑटोनॉमी में क्या इम्पैक्ट पड़ेगा उसको आपको डिस्कस करना है। दस मार्क्स की है, वन फिफ्टी वर्ड्स में लिखना है, ठीक है, ये क्वेश्चन है। थर्ड आते हैं, how far do you think cooperation, competition and confrontations ये हमारे फेडरेशन को, यानी कि जो इंडिया में नेचर ऑफ फेडरेशन है उसको सेव करता है। तो क्या क्या है, कॉपरेशन करके, कंपटीशन में और कॉन्फ्रंटेशन में। तो ये तीनों के बारे में आपको बताना है कि कैसे हमारे कंट्री में जो नेचर ऑफ फेडरेशन है उसको ये शेप करता है। फेडरेशन का मतलब क्या होता है कि पावर का डिस्ट्रीब्यूशन। आप देखते हो पावर का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो हमारे यहाँ बहुत ही अच्छे तरीके से डिफाइन किया गया है। सेंटर टू स्टेट है, स्टेट टू ब्लॉक लेवल पे, ठीक है। तो इसी चीज़ को बताना है। कुछ रिसेंट एग्जाम्पल भी आपसे पूछा जा रहा है और अपने आंसर को वैलिडेट करना है, यानी कि रिसेंट एग्जाम्पल देकर अपने आंसर आपने जो लिखा है, पॉइंट्स लिखा है, उसको प्रूफ कीजिए। ये, ये चीज़ें यहाँ पे मांगी जा रही है। तो ये आप लोग देख सकते हो, ये अगेन करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, लेकिन ये आपसे किससे पूछा जा रहा है, पॉलिटी से। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में। यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है द जुडिशियल सिस्टम जो इंडिया और यूके में है वो एक तरीके से कन्वर्जिंग भी दिखता है, साथ ही साथ डाइवर्जिंग भी दिख रहा है रिसेंट टाइम में। तो आपको कुछ यहाँ पे की पॉइंट्स बताना है कि क्या यहाँ पे ऐसा हादसा हुआ या फिर ऐसी इंसिडेंस हुई जिससे कि कन्वर्जिंग दिख रहा हो या फिर डाइवर्जिंग दिख रहा हो दोनों नेशन के बीच में, वो भी इनके जुडिशियल प्रैक्टिस को लेकर। तो इसके बारे में बताना है, यानी कि आप लोग यहाँ पे देखो कि कई बार जो हमारी इंडियन जुडिशरी होती है, सुप्रीम कोर्ट जो होते हैं, वो अगर वर्डिक्ट देखते देते तो कभी-कभी ऐसा लगता है कि इंडिया के सपोर्ट में दे रहे, I mean to से इंडिया के सपोर्ट में मीन्स इंडियन पीपल्स के सपोर्ट में यहाँ पे कुछ वर्डिक्ट दे रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसा लगता है कि वो इंडियन पीपल्स के सपोर्ट में वर्डिक्ट नहीं दे रहे हैं। तो इसको आप लोग को बताना है। कन्वर्जिंग मीन्स क्या होता है कि हमारे सपोर्ट में दे रहे हैं कि हाँ इंडियन सोसाइटी में कुछ बेटर होना चाहिए, लेकिन कभी-कभी ऐसा लगता है कि सिर्फ सरकार के सपोर्ट में दे रहे हैं, इससे इंडियन सोसाइटी के बारे में उनको, वो इस चीज़ के बारे में नहीं सोच रहे हैं। तो आपको दोनों चीज़ देखने को मिलेगा। अगर अभी रिसेंट आप लोग कोई जजमेंट देखोगे तो आप लोग अभी ट्रिपल तलाक का भी एग्जाम्पल दे सकते हो, जिसमें कि आप लोग को ये देखने को मिलेगा कि महिलाओं को यहाँ पे मुक्त किया गया है कि ट्रिपल तलाक यहाँ पे इंस्टेंट जो तलाक दिया जाता है उससे अब तलाक नहीं होगा। साथ ही ये क्या है, ये कन्वर्जिंग आपको शो करता है। इसी तरीके से आप इंडियन सोसाइटी के लिए बहुत सारे ऐसे रिसेंट जजमेंट आप देख सकते हो। लेकिन डाइवर्जिंग भी देखने को मिलेगा, जहाँ लोगों के बारे में ना सोचकर यहाँ पे सरकार के बारे में सोचा जा रहा है। और जो हमारा सेंट्रल विस्टा का भी प्रोजेक्ट है जो कि आप देखते हो, जिसमें कि नए सांसद बनाने की बात की जा रही है, तो उसमें उसके लिए यहाँ पे हामी दे दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो ये आप समझ सकते हो आज के डेट में कितनी बुरी सिचुएशन है हमारे कंट्री में। बहुत सारे लोग जो है गरीबी रेखा से नीचे जा चुके हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि अभी भी बेरोजगार बैठे हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि अपनी रोटी रोजी नहीं कमा पा रहे हैं। हमारे इंडिया में अभी पेंडेमिक से जूझ रहे हैं, हॉस्पिटल में उस तरीके का सुविधा नहीं है। तो क्या अभी इस तरीके से तेरह हज़ार थर्टीन थाउजेंड करोड़ खर्च करके सेंट्रल विस्टा बनाना ज़रूरी था? तो ये चीज़ें यहाँ पे पूछी जा रही हैं।
तो ये दोनों कंट्री के बारे में आपको ऐसे ही बतानी है, ठीक है। तो ये हो गई फोर्थ क्वेश्चन। अब आते हैं फिफ्थ क्वेश्चन में। फिफ्थ क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एक बार once a speaker always a speaker, यानी कि एक बार जो स्पीकर है वो हमेशा स्पीकर है। क्या आपको लगता है कि इस प्रैक्टिस को अडॉप्ट करना चाहिए जिससे कि हमारे जो office of speaker of Lok Sabha है उसकी यहाँ पे आ, क्या आपके विचार में लोकसभा अध्यक्ष पद की निष्पक्षता के लिए इस कार्य प्रणाली को स्वीकारना चाहिए? क्या आपको ये लगता है? ये आपकी फिर से थिंकिंग यहाँ पे आपको बतानी है। और what could be its implication, अगर ऐसा होता है कि एक बार अगर कोई लोकसभा का स्पीकर चुन लिया गया तो वो बार बार जो है वही स्पीकर रहेगा, तो अगर इस तरीके का हो गया तो क्या यहाँ पे पार्लियामेंट्री बिजनेस के फंक्शनिंग में किस तरीके का इम्प्लीकेशन होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसके बारे में आपको फिर से बतानी है। ये पॉलिटी आपका ये कॉन्स्टिट्यूशन में आ गया, तो ये आपको जो है कॉन्स्टिट्यूशन से देखने को मिलेगा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट। देखिए स्पीकर ऑफ लोकसभा जो थे वो इस बार बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थे। एक तो आपको देखने को मिलता है जो यहाँ पे उनका डिस्क्रिशनरी पावर है कि वो यहाँ पे जो लोगों को जो एंटी डिफेक्शन लॉ है उसके तहत यहाँ पे स्पीकर बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थे, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो स्पीकर होते हैं हमेशा ऐसा देखने को मिला है कि स्पीकर जिस भी मेजोरिटी पार्टी से चुनकर आते हैं वो कई बार उसी पार्टी को लोकसभा में सपोर्ट करते हुए देखे गए हैं, देखा गया है। तो इसलिए यहाँ पे इस बारे में कहा जा रहा है कि एक बार जो स्पीकर चुन लिया गया है वो हमेशा के लिए स्पीकर हो जाएंगे। तो इसके लिए आप कितना सहमत हो ये आपको बताना है। सिक्स है कि in order to enhance the prospect of social development sound adequate health care policies, ये सारी चीज़ें ज़रूरत है किसके लिए, तो यहाँ पे जेरिएट्रिक और मैटरनल हेल्थ केयर के लिए। तो इसके ऊपर आपको डिस्कस करना है। अब यहाँ पे हमारा जो है सिक्स क्वेश्चन तक आपने कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटी और गवर्नेंस का तीनों का क्वेश्चन आपने देखा। अब यहाँ पे आ गया सोशल जस्टिस को लेकर। सोशल जस्टिस में यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जो जेरिएट्रिक और मैटरनल हेल्थ केयर है, जो माताओं की जो यहाँ पे हेल्थ केयर होती है उनके लिए पर्टिकुलरली किस चीज़ की ज़रूरत है, तो हमें यहाँ पे सोशल डेवलपमेंट, साउंड और एडिक्वेट जो हेल्थ केयर पॉलिसीज़ है इसकी ज़रूरत है कि हम लोग इसको सही करें। तो इसके बेसिस में आप लोग को लिखना है, क्योंकि आपको पता है कि मैटरनिटी मोर्टालिटी रेट जो है हमारे कंट्री में बहुत ज़्यादा है, यानी कि वैसी माताएँ जो कि जब न्यू बॉर्न बेबी को जब जन्म देती है तो उस समय उनकी डेथ हो जाती है, तो उसको कहते हैं मैटरनिटी मोर्टालिटी रेट। तो यानी कि ये बहुत ज़्यादा है, इसको कम करने की ज़रूरत है। ये तभी कम होगा जब किसी भी माताओं को जो प्रेग्नेंट वीमेन होगी उनको बहुत अच्छे तरीके से हेल्थ केयर सर्विस प्रोवाइड किया जाएगा। उनको अगर इस तरीके से हेल्थ केयर सर्विस प्रोवाइड किया जाएगा और साथ ही साथ जो न्यू बॉर्न बेबी होते हैं उनको भी अगर हेल्थ केयर अच्छा सर्विस प्रोवाइड किया जाएगा तो इससे हमारा जो है ना यहाँ पे मोर्टालिटी रेट घटेगा और उससे हमारा सोशल डेवलपमेंट ज़रूर होगा। तो इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। आपको इंडिया का मोर्टालिटी, मैटरनल मोर्टालिटी रेट कितना है उसको आप लोग जो है डिफाइन ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा और भी कोई आपका जो ऐसा इंडेक्स है जो इस चीज़ को शो करता है उसके बारे में आप लोग यहाँ पे इंक्लूड कर सकते हो। सेवेंथ क्वेश्चन में आप लोग को यहाँ पे लिखना है कि institutional quality is a crucial driver of economic performance. इस कॉन्टेक्स्ट में आपको कुछ रिफॉर्म्स यहाँ पे सजेस्ट करनी है जो कि सिविल सर्विस में होनी चाहिए और जिससे कि हमारी डेमोक्रेसी जो है स्ट्रेंथन हो सके।
तो ये आपका पूछा जा रहा है कि इसमें आपका जी एस टू पेपर में एक आपका टॉपिक भी है जिसमें कि रोल ऑफ सिविल सर्विस करके ये आपका टॉपिक भी है, तो इसलिए इससे इस तरीके का क्वेश्चंस आपको देखने को मिलता है जी एस टू पेपर में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि क्या रिफॉर्म्स होना चाहिए सिविल सर्विस में। इस बार अभी पीएम मोदी जी के द्वारा जो है एक स्कीम भी लाया गया था जो कि डेडिकेटेड ये था इस सिविल सर्विस को रिफॉर्म करने के लिए। मैं एकदम से अभी भूल रही हूँ, मुझे एकदम याद नहीं आ पा रहा है ये सिविल सर्विस के लिए क्या था, स्वामित्व नहीं, स्वामित्व नहीं था, सॉरी गाइस मैं भूल रही हूँ, एक second. Yes, mission Karmayogi, okay, suddenly mind से स्किप कर गया। तो देखिए ये स्कीम लाया गया है, क्यों लाया गया है? सिविल सर्वेंट को रिफॉर्म करने के लिए। यहाँ पे कुछ ऐसे रूल्स रेगुलेशन थे, गाइडलाइंस थे जिसको कि रिफॉर्म करना आज के डेट में ज़रूरी है, तो उसके लिए लाया गया है जिससे कि हमारे डेमोक्रेसी स्ट्रेंथ हो सके। तो जैसे मैं जीएस पेपर वन में आपको बोली थी कि यूपीएससी का जो क्वेश्चन होता है वो थोड़ा घुमा के होता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड आपसे कभी नहीं पूछेंगे कि मिशन कर्मयोगी क्या है, इससे क्या फ़ायदा होगा ये बताइए। ये इस तरीके के स्टेटमेंट के फॉर्म में यहाँ पे पूछा जाता है, लेकिन आपको उनके दिल में झाँक के देखना है कि वो पूछना क्या चाह रहे हैं यूपीएससी। आपको ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इस क्वेश्चन के पीछे एक्चुअली यहाँ पे क्या रॉ मटेरियल क्या है इसके पीछे। तो रॉ मटेरियल कुछ नहीं है, ये मिशन कर्मयोगी के बारे में पूछा जा रहा है। अब इसके बारे में आप लोग बताइए, लेकिन आप लोग यहाँ पे फंस सकते हो, आपको लगे कि ये कैसा क्वेश्चन पूछ दिया, पता ही नहीं चल रहा है, ऐसे क्वेश्चन का आंसर तो मैं नहीं लिख सकता, ये बहुत टफ है, ये तो वन फिफ्टी वर्ड्स में तो लिखा ही नहीं जाएगा, पचास वर्ड में कंप्लीट हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये क्वेश्चन देख के आपको ज़रूर टफ लगता है, लेकिन अगर आप लोग सही तरीके से सारी चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं, करंट अफेयर्स फॉलो कर रहे हैं, मंथली मैगजीन फॉलो कर रहे हैं, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, स्टैटिक बुक्स अपनी पढ़ रहे हैं, तो कभी भी आपको ये सारे क्वेश्चंस को टैकल करने में कभी भी कठिनाई नहीं फील कर पाएंगे आप लोग, ठीक है। तो ये आ गया आपका कहाँ से, तो करंट अफेयर्स से, ठीक है, डायरेक्टली। अब एट क्वेश्चन नंबर देखिए, the emergence of fourth industrial revolution has initiated initiated e governance as an integral part of the government. इसको डिस्कस करना है। अब अगर आप लोग योजना मैगजीन को फॉलो करके चल रहे हो तो योजना मैगजीन से ये डायरेक्टली यहाँ पे क्वेश्चन उठाया गया है, फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। अगर आप लोग को नहीं बिलीव हो रहा है तो मैं अभी दिखाती हूँ। तो ये आप देख सकते हो, अगर आपने यहाँ पे जून मंथ का अगर योजना एनालिसिस अगर आपने देखा है तो इसमें टेक्नोलॉजी तो ये दिया गया है, लेकिन इसके अंदर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो है 4.0 के बारे में पूरे डिटेल में मैंने यहाँ पे डिस्कस की थी और इस मैगजीन में बहुत अच्छा यहाँ पे दिया गया था। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि हर एक मंथ की मैगजीन आप लोग को योजना ज़रूर पढ़ना चाहिए। इससे एक दो क्वेश्चन जो भी टॉपिक के होते हैं वो ज़रूर फंसते हैं और आपको बहुत अच्छा आंसर वहाँ से लिखने को मिलता है। तो मैं जो भी यहाँ पे एनालिसिस देती हूँ उसको ज़रूर देखिए। देखिए हर एक मंथ का आपको मिलेगा, बीच बीच में किसी किसी मंथ का जो इंपॉर्टेंट नहीं होता है मैं वो नहीं प्रोवाइड करती हूँ। अभी जैसे जनवरी का चल रहा है क्योंकि ये at India at the rate seventy five है, एक पार्ट आया आपका, एक दो पार्ट और आएगा। तो ये हमारा चैनल है रिसोर्स पॉइंट, इसे ज़रूर यहाँ पे फॉलो कर लीजिए, ठीक है।
तो ये आप समझ गए। अगर वो पार्ट आपने देखा होगा तो यहाँ पे आप लिख सकते हो कि जो फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है, जिसको हम लोग डिजिटल रेवोल्यूशन भी कह रहे हैं, इसके द्वारा जो है ई गवर्नेंस ये आपका इनिशिएट होगा as a internal part of government. तो इसको आपको डिस्कस करना है, अगेन सिर्फ टेन मार्क्स में लिखना है और वन फिफ्टी वर्ड्स में, ठीक है। तो फोर्थ इंडस्ट्रियल जो रेवोल्यूशन है, जिसको हम लोग डिजिटल रेवोल्यूशन कह रहे हैं, तो अब यहाँ पे ई गवर्नेंस है, यानी कि सारी चीज़ें अब यहाँ पे ऑनलाइन हो जाएगी। जैसे आप देख रहे हो कि बहुत सारे पोर्टल्स आ रहे हैं, बहुत सारे वेबसाइट जो है डिफरेंट डिफरेंट मिनिस्ट्रीज़ के लॉन्च किए जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि वहीं पे आपका काम होगा, वहीं पे सारे इन्फॉर्मेशन दिए जाएंगे। और अब हम लोग बात कर रहे हैं डिजिटल रिवोल्यूशन की, ठीक है। तो ये आपका यहाँ से क्वेश्चंस हो गया। तो ये आपका गवर्नेंस, गवर्नेंस को करंट अफेयर से लिंक करके क्वेश्चन पूछा गया है। नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे बोला जा रहा है अगेन कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, जैसे कि ये आपका जी एस वन में भी पूछा गया था, अब ये जी एस टू है। G S three, G S four में भी आपसे पूछा जाएगा, क्योंकि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक एक ऐसा टॉपिक है जो कि आपके पूरे सिलेबस को ही कवर करता है, ठीक है, आपके ऑप्शनल में भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड देखिए पूछा जा रहा है कि क्रिटिकली एग्जामिन करना है कि डब्ल्यू एच ओ का क्या रोल रहा है जिसमें कि ग्लोबल हेल्थ सिक्योरिटी वो प्रोवाइड किए है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में। तो यहाँ पे पूरी तरीके से डब्ल्यू एच ओ के ऊपर फोकस करना है, क्योंकि ये कोविड नाइन्टीन नाम भी यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ के द्वारा ही दिया गया है और आगे चलकर क्या इनके द्वारा गाइडलाइन दिया गया, साथ ही पेंडेमिक भी कहा गया था डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। तो ये पूरी डिटेल में आपको लिखना है। ये हो गया सोशल जस्टिस की, I R की टॉपिक भी कह सकते हैं, सोशल जस्टिस की भी टॉपिक कह सकते हैं। I R की मेनली कहिए क्योंकि डब्ल्यू एच ओ से रिलेटेड है, ठीक है। अब आते हैं टेंथ क्वेश्चन में, इंडियन डायस्पोरा से पूछा जा रहा है। Indian diaspora has a decisive role to play in the politics and economy of America and European countries. इसमें कमेंट करना है आपको, एग्जाम्पल के साथ देना है। तो यहाँ पे हमारे इंडियन डायस्पोरा के बारे में बताना है, क्योंकि हर एक साल ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है, तो इस साल भी पूछने की पूरी संभावना थी ही। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पहले तो इंडियन डायस्पोरा किसे कहते हैं। हमारे इंडियन ओरिजिन के पीपल जो है अगर दूसरे कंट्री में जाकर रहते हैं तो उसे इंडियन डायस्पोरा कहते हैं। और इंडियन डायस्पोरा का आपको बताना है कि क्या रोल प्ले करते हैं वो अमेरिका के इकॉनमी पॉलिटिक्स में, यूरोपियन कंट्रीज़ के इकॉनमी और पॉलिटिक्स में, ठीक है। एग्जाम्पल के साथ आपको बताना है। इलेवेंथ क्वेश्चन में आते हैं। इलेवेंथ में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आप देखोगे कि यहाँ पे एग्जिबिट किया गया है सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसी, जिससे कि यूनिटी और इंटीग्रिटी हमारे नेशन का बने रहे। इसी के साथ आपको बताना है कि जो एपिडेमिक डिजीज एक्ट 1897 है, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 है, तो रिसेंटली इसको जो है अभी पास किया गया फार्म एक्ट्स के द्वारा, तो इसके पर्सपेक्टिव में आपको इसको डिस्क्राइब करना है। यानी कि आप लोग देख रहे हो कि एपिडेमिक डिजीज़ एक्ट जिससे कि महामारी घोषित किया गया है, जो हमारे कंट्री में पैंडेमिक कहा गया है कि ये कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक है, ये इस का-, कानून के द्वारा ही कहा गया है। साथ ही जो ये एक अ, हमारे यहाँ लॉकडाउन लगाया गया, तो लॉकडाउन किस एक्ट के थ्रू लगाया गया? डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के थ्रू लगाया गया। और अभी आप फार्म एक्ट देख रहे हो, तो क्या आपको ऐसा लग रहा है कि ये एक ऐसे कानून है जिससे कि हमारे कंट्री की जो यूनिटी और इंटीग्रिटी है वो मेंटेन हो रही है? तो आप लोग बेटर तरीके से यहाँ पे बता सकते हो। फार्म एक्ट जिसमें कि अभी तक आपको प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है, तो कैसे इससे जो है हमारे कंट्री की यूनिटी और इंटीग्रिटी बनी रहेगी, और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इस तरीके की बातें लिखी गई है कि कैसे यहाँ पे जो है यूनिटी और इंटीग्रिटी को मेंटेन करना है, तो इसको लेकर आपको बतानी है, ठीक है।
ट्वेल्थ में यहाँ पे चलते जुडिशियल लेजिस्लेशन जो है ये एंटीथेटिकल है किसके लिए, doctrine of separation of power as जो कि हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में देखने को मिलता है। इसी के कॉन्टेक्स्ट में आपको जस्टिफाई करनी है कि जो large number of public interest petition जो यहाँ पे फाइल किया जाता है, और फाइल किया जा रहा है क्यों, क्योंकि एग्जीक्यूटिव अथॉरिटीज़ के कुछ गाइडलाइंस को यहाँ पे इशू के लिए, यहाँ पे issuing guidelines for to executive authorities, यानी कि आप लोग देखते हो कि जिसको पीआईएल आप लोग कहते हैं, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन होता है, इसको पिटीशन भी आप लोग कहते हो। ये काफ़ी बार आपको देखने को मिलता है कि हर एक टॉपिक में, हर किसी भी मुद्दे में जो है ना, हम जैसे पब्लिक को ये एम्पावर किया गया है कि हम लोग इस तरीके के अगर लगता है कि सोसाइटी में कुछ सही नहीं हो रहा है, कहीं कुछ गलत है, तो उसके लिए हम लोग पिटीशन दायर कर सकते हैं। तो कुछ गाइडलाइन इशू करने के लिए है, चूँकि यहाँ पे एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी के लिए, तो इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। ये आपका कॉन्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन हो गया। फिर है थर्टीन कि the strength and subsistence of local institution in India, ये शिफ्ट हो गया है कहाँ से, formation phase of function functionaries and fund to the contemporary stage of functionality. यानी कि पहले हमारा आप देखोगे कि जो लोकल इंस्टीट्यूशन थे, सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा पंचायती राज, सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन लाया गया है वो आपका लोकल इंस्टीट्यूशन है। तो लोकल इंस्टीट्यूशन को पहले यहाँ पे आप देखोगे कि वो उनकी फंक्शन, फंक्शनरीज और फंड था, ये उनका जो है मेन पार्ट था, लेकिन अब इसको चेंज कर दिया गया है और अब इस पर बात किया जाता है कि उनकी फंक्शनैलिटी क्या है। तो क्रिटिकल चैलेंजेस को हाईलाइट कीजिए जो कि लोकल इंस्टीट्यूशन आज के डेट में फेस कर रहे हैं, यानी कि अपने फंक्शनैलिटी को लेकर, चाहे वो पंचायती राज हो चाहे म्यूनिसिपल हो, वो अपना काम सही नहीं, सही से नहीं कर रहे, तो क्या उनको चैलेंजेस यहाँ पे फेस करना पड़ रहा है उनके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। तो ये आपका हो गया seventy third constitutional amendment, direct ये कॉन्स्टिट्यूशन से स्टैटिक क्वेश्चन है, इससे पहले भी ट्वेल्व भी स्टैटिक है और ये थर्टीन भी स्टैटिक है। फोर्टीन में आते हैं, फोर्टीन में पूछा जा रहा है कि राज्यसभा के पास जो है, Rajya Sabha has been transformed from, transformed from a useless stepney tyre to the most useful supporting organ in past few decades. यानी कि ऐसा भी कई बार माना जाता है कि राज्यसभा जो है वो लोकसभा का सबऑर्डिनेट है, ठीक है, और कई बार ऐसा माना जाता है कि लोकसभा ही सारे काम करते हैं, राज्यसभा तो बस उसको सपोर्ट करता है। लेकिन कुछ फ्यू डिकेड्स में ऐसा देखने को मिला है कि राज्यसभा जो है, जिसको पहले यूजलेस कहा जाता है, आज वही बहुत ज़्यादा सपोर्टिव ऑर्गन है। तो साथ ही साथ आपको कुछ फैक्टर्स भी हाईलाइट करना है, कुछ एरिया भी बताना है जिसमें कि ये चीज़ें जो है ना ट्रांसफॉर्मेशंस देखने को मिला है। तो सबसे पहले तो आप यही समझ रहे हो कि जो फार्म बिल लाया गया है इसमें आप लोग देखो कि अगर कोई भी स्टेट सब्जेक्ट है, स्टेट सब्जेक्ट में अगर पार्लियामेंट को कानून बनानी है तो इसके लिए ये अधिकार कौन देता है, इसके लिए अधिकार राज्यसभा देता है। राज्यसभा का यहाँ पे दो मेन जो एक्सक्लूसिव पावर जो दिया गया है वो आपको यहाँ पे बतानी है। तो दो एक्सक्लूसिव पावर को काफ़ी अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया गया। पहला तो ये है कि जो हमारे यहाँ तीन लिस्ट है सेवेंथ शेड्यूल में, स्टेट लिस्ट, सेंट्रल लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट।
ये एग्रीकल्चर जो आपका ये सब्जेक्ट है ये आता है स्टेट लिस्ट में, लेकिन यहाँ पे आप देखो कि सेंटर इस पे लॉ बना दिए, ये कैसे हो गया, ये भी एक मुद्दा निकल कर आ रहा है। तो ये जो है ना राज्यसभा के पास ये पावर है कि अगर वो मेजोरिटी के साथ यहाँ पे कुछ रेजोल्यूशन लेकर आते हैं तो पार्लियामेंट को ये अधिकार दिया जाता है कि स्टेट लिस्ट में भी जो सब्जेक्ट है उसमें भी वो बाकायदा कानून बना सकते हैं। तो ये तो यहाँ पे पावर किसके पास है, राज्यसभा के पास है कि राज्यसभा अगर ऐसा बोलती है, रेजोल्यूशन लेकर आती है तो पार्लियामेंट कानून बना देगी स्टेट लिस्ट से भी। सेकंड जो राज्यसभा के पास एक्सक्लूसिव पावर है वो ऑल इंडिया सर्विस को लेकर है। अभी आप लोग देख रहे हो कि ऑल इंडिया जुडिशरी सर्विस के बारे में बात किया जा रहा है क्योंकि आज की डेट में बिहार आपको जो है ना लोकल स्टेट जो है ना उनकी जुडिशरी सर्विस आपको देखने को मिलती है। हर एक स्टेट का अपना जुडिशरी सर्विस एग्जाम होता है, लेकिन इसी तरीके से ऑल इंडिया बेसिस पे भी इस एग्जाम को लाने की बात की जा रही है। हालांकि ये अभी तक इंप्लीमेंट नहीं हुआ है, लेकिन इस पे काम शुरू हो चुका है। आपको आगे आने वाले तीन चार साल में जो है ये भी देखने को मिलेगा कि अगर आप लोग अपने स्टेट में, लोकल स्टेट में अगर अपना जुडिशरी सर्विस का एग्जाम दे रहे हो तो ऑल इंडिया सर्विस एग्जाम के लिए भी अब आप लोग रेडी हो सकते हो अगले दो से तीन साल में। तो ये दोनों बात जो है, ये दोनों जो एक्सक्लूसिव पावर राज्यसभा के पास दिया गया है, तो यही फैक्टर्स को आपको जो है यहाँ पे दिखाना है। ये आपका स्टैटिक है पूरी तरीके से। फिफ्टीन में आते हैं, which steps are required for constitutionalisation of a commission, यानी कि क्या स्टेप्स की ज़रूरत है जो कि कोई भी कमीशन को कॉन्स्टिट्यूशनल दे दिया जाना चाहिए। जैसे बहुत सारे कमीशन आप देखते हो, चाहे आप जैसे कि आप लोग देखते हो कि यहाँ पे फाइनेंस कमीशन है जिनको कि टू एट्टी आर्टिकल में इसको डिफाइन किया गया है। उसके अलावा आप देखो सीवीसी है जो कि यहाँ पे आपका स्टैट्यूटरी बॉडी है, ये आपका जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। उसी के अलावा नेशनल कमीशन फॉर वीमेन है, ये भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, कानून के द्वारा इसको बनाया गया है, स्टैट्यूटरी बॉडी है। तो यही चीज़ कही जा रही है कि क्या इसको देना ज़रूरी है। अगर हम लोग नेशनल कमीशन फॉर वीमेन को अगर कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बना देते हैं तो क्या इससे जेंडर जस्टिस यहाँ पे ज़्यादा अच्छे तरीके से हो पाएगा, जेंडर एम्पावरमेंट यहाँ पे हो पाएगा, क्या लगता है आपको? तो ये आपको अपनी बातें लिखनी है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी और यहाँ पे स्टैट्यूटरी बॉडी में क्या डिफरेंस है, अगर ये आप समझ जाओगे, इनके पावर के, इनके फंक्शन को समझ जाओगे तो ये क्वेश्चंस आप आराम से डील कर सकते हो। तो ये भी आपका हो गया पूरी तरीके से स्टैटिक। सिक्सटीन में आते हैं, जो इंसिडेंस और जो इंटेंसिटी है पॉवर्टी का, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके थ्रू हम लोग यहाँ पे सिर्फ इनकम के ही बेसिस पे समझ सकते हैं कि यहाँ पे गरीबी कितना है। तो इसी के कॉन्टेक्स्ट में आपको एनालाइज करना है कि जो latest United Nation multi dimensional poverty index report आया है तो उसी के बेसिस में आपको बताना है। अब यहाँ से आपका सॉरी ये सब जो है टू फिफ्टी वर्ड्स का क्वेश्चन स्टार्ट हो चुका है फिफ्टीन मार्क्स का, तो ध्यान दीजिएगा। ये आपका सोशल जस्टिस का अगेन आ गया। सोशल जस्टिस में जितने भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे वो सोशल जस्टिस के इंडेक्स से ही क्वेश्चंस निकल कर आते हैं। ये आपका निकल कर आ गया मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स का, बट ध्यान रखिएगा ये इंडिया का नहीं है, ये यूनाइटेड नेशन का है। तो यूनाइटेड नेशंस का जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है, यानी कि यहाँ पे जो पॉवर्टी को मेज़र किया जाता है वो डिफरेंट डिफरेंट एंगल से किया जाता है कि यहाँ पे इनकम कितना है, बच्चे स्कूल जा रहे हैं कि नहीं जा रहे, एजुकेशन कितना है, हेल्थ हेल्थ फैसिलिटी यहाँ पे कितना दिया जा रहा है, बेसिक एमिनिटीज़ कितना वो यहाँ पे जुगाड़ पा रहे हैं, रोटी कपड़ा मकान। तो ये सारी चीज़ों को देखते हुए यहाँ पे कहा जा रहा है कि कितना ज़्यादा लोग जो है पॉवर्टी के ऊपर है या नीचे है, गरीबी है या नहीं है। लेकिन इस इंडेक्स के थ्रू जो है एक चीज़ ये कहा गया है कि लोगों के यहाँ पे इनकम को ही अकेले अगर देखा जाए तो ये आंका जा सकता है कि कंट्री में कितना ज़्यादा पॉवर्टी है या फिर पॉवर्टी नहीं है, ठीक है। तो इसके बेसिस में आपको बताना, ये डायरेक्ट आपके रिपोर्ट से है, रिपोर्ट के बेसिस में आप लोग और भी ज़्यादा डेटा फैक्ट्स को यहाँ पे इंक्लूड करके आंसर एक लिख सकते हो। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये आपका सोशल जस्टिस से क्वेश्चन हो गया, लेकिन ये आपका अगेन करंट अफेयर्स है। सोशल इश्यूज हो गया, सोसाइटी हो गया, सोशल जस्टिस हो गया, ये सब आपका करंट अफेयर्स से ही क्वेश्चंस बनते हैं। सेवनटीन में आते हैं micro finance as an anti poverty vaccine. इसका एम है कि यहाँ पे कुछ इनकम सिक्योरिटी और यहाँ पे कुछ एसेट क्रिएशन और इनकम सिक्योरिटी यहाँ पे लेकर आए रूरल पुअर्स के लिए इंडिया में। तो आपको यहाँ पे सेल्फ हेल्प ग्रुप का क्या रोल है जिससे कि जो दो ऑब्जेक्टिव है, जिससे कि विमेन को भी यहाँ पे जो है एम्पावर कर सके, इसके बारे में आपको बताना है। सबसे पहले यहाँ पे सेल्फ हेल्प ग्रुप के बारे में पूछा जा रहा है, तो सेल्फ हेल्प ग्रुप का आपको बताना है कि रूरल एरिया में यहाँ पे एंटी पॉवर्टी जो वैक्सीन है उसके लिए एसेट क्रिएशन भी करना है और इनकम सिक्योरिटी भी यहाँ पे देना है कि लोगों को ज़्यादा खर्चा भी ना हो और इस तरीके का एंटी पॉवर्टी जो वैक्सीन है, यानी कि ये आपको कोविड नाइन्टीन जैसा वैक्सीन नहीं है। एंटी पॉवर्टी कहने का मतलब है कि कुछ ऐसा यहाँ पे करना है, लोगों को स्किल देना है, लोगों को शिक्षा देना है, लोगों को एम्प्लॉयमेंट देनी है, लोगों को यहाँ पे लोन देना है जिससे कि वो अपना बिजनेस चला सके। तो ये सारे बेसिस पे जो है ना कितना ज़्यादा यहाँ पे एसेट क्रिएशन हो सकता है और इनकम सिक्योरिटी भी यहाँ पे लोगों को मिल सकता है। तो बेसिकली आपको सेल्फ हेल्प ग्रुप के बारे में बताना है कि इनका क्या रोल है जिससे कि विमेन को भी एम्पावर किया जा सकता है। तो ये आपका सोशल जस्टिस का अगेन एक क्वेश्चन आ गया। एटीन आते हैं, अभी जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है ट्वेंटी ट्वेंटी का, ये आप देखो कि इसको कन्फर्मिटी कहा जा रहा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, वो भी चौथा के साथ। तो यहाँ पे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल टोटल सेवनटीन है, लेकिन उसमें से जो फोर है जिसमें कि क्वालिटी एजुकेशन की बात करते हैं उसके साथ इसको जोड़ा गया है। तो आपको बताना है कि हमारे यहाँ जो एजुकेशन सिस्टम है उसको फिर से रीस्ट्रक्चर किया जा रहा है, रीओरिएंट किया जा रहा है। तो क्रिटिकली एग्जामाइन करना है, यानी कि इस स्टेटमेंट को, यानी कि आप लोग को नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में आपको क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, और बुरा लगने का यहाँ पे क्या सोल्यूशन हो सकता है, ये सारे तर्क वितर्क आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। ये हो गया कंप्लीटली आपका करंट अफेयर्स से, ठीक है। नाइनटीन क्वेश्चन में आते हैं क्वाड्रिलेटरल, जो कि क्वाड ग्रुप है, क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, ये ट्रांसफॉर्मिंग अपने आप में ही ट्रांसफॉर्मिंग कर रहा है ट्रेड ब्लॉक में, और कब से, तो ये मिलिट्री अलायंस से जो है अब ये आपका ट्रांसफॉर्म हो रहा है ट्रेड ब्लॉक में प्रेजेंट टाइम में। तो इसको डिस्कस करना है, यानी क्वाड के बारे में आपको मेनली यहाँ पे बताना है कि क्या कहा जा रहा है, क्वाड का क्या क्या यहाँ पे एम है, क्या ऑब्जेक्टिव है, ये आपको लेकर चलना है। तो ये हो गया आपका आईआर से क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद ये भी आपका आईआर से हो गया।
ट्वेंटी कि सिग्निफिकेंस क्या है इंडो यूएस डिफेंस डील का, वो भी इंडो रशिया डिफेंस डील से। तो इंडो यूएस जो डिफेंस डील यहाँ पे आपका हो रहा है उससे आपको बताना है कि इससे क्या सिग्निफिकेंस है और इंडो रशिया का डिफेंस डील को लेकर, यानी कि इंडिया और रशिया आप देख रहे हो कि एस फोर हंड्रेड अभी हम लोग हम लोग ने लिया है, लिया है, तो इसके बारे में और इंडो जो यूएस डिफेंस डील है उसके बारे में आपको बताना है। साथ ही यहाँ पे हमारे इंडो पैसिफिक रीजन में इसकी स्टेबिलिटी को लेकर भी इसके रेफरेंस में भी बताना है कि हमारा जो यूएस के साथ डील चल रहा है और साथ ही साथ रशिया के साथ डील चल रहा है, तो हमारा जो इंडो पैसिफिक वाला रीजन है उसमें कितना ज़्यादा स्टेबिलिटी लेकर आ सकते हैं ये सारे डील से रिलेटेड। क्योंकि आप देखे हो कि हमेशा जो है कई बार ऐसा देखा जाता है कि एस फोर हंड्रेड जो हम लोग रशिया से खरीद रहे थे तो यूएस वाले बोल रहे थे कि रशिया से क्यों खरीद रहे हो, आप हमसे खरीदो, अगर आप रशिया से खरीदोगे तो हम सैंक्शन लगा देंगे। तो ये तो धमकाने का काम तो था ही डोनाल्ड ट्रंप का, तो इसलिए वो यहाँ पर न्यूज़ में आ गया और हमारा ये क्वेश्चन बन गया। ठीक है, तो करंट अफेयर्स से रिलेटेड है। वैसे भी आईआर का तो आपका करंट अफेयर्स का ही होगा, स्टैटिक आपको जो है सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन, पॉलिटी, गवर्नेंस में देखने को मिलता है। तो इस तरीके से ये ट्वेंटी क्वेश्चंस पूरे हुए। I hope कि मैं आपको थोड़ा बहुत अप्रोच बता पाई, क्या क्वेश्चंस के पीछे यूपीएससी के दिल में दिमाग में क्या चल रहा था मैं उसको आपके सामने रख पाई, मुझे ऐसा लगता है। अगर फिर भी आपको कोई भी क्वेश्चंस में डाउट होते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, नो इशू, मैं आपको समझाने का कोशिश करूँगी। लेकिन इसके बाद मैं आपको बताऊँगी कि कौन-कौन से ऐसे वीडियोज़, कौन-कौन से ऐसे यहाँ पे क्वेश्चंस है जो कि डायरेक्टली जो है आपको विजन आईएएस के अगर आप मंथली मैगजीन उसको यूज़ करते हो या फिर आप लोग कोई भी मंथली मैगजीन या फिर करंट अफेयर्स को अगर आप अच्छे से पढ़ के चलते हो, डेली न्यूज़पेपर एडिटोरियल आप अच्छे से कवर करते हो, तो कैसे आपका कितना क्वेश्चंस जो है कवर होता है। जी एस वन में कितना परसेंट है, जी एस टू में कितना परसेंट है, हम लोग नेक्स्ट लेसन में देखेंगे। उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा अगर आप डिटेल एनालिसिस चाहते हो तो। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप कोई भी पेपर देने से पहले आप लोग उसको एनालिसिस करो कि किस क्षेत्र में आपको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनना है, करंट में या फिर स्टैटिक में, और किस तरीके से आप लोग ये इस मेंस एग्जाम को जिसको आप लोग सोचते हो कि बहुत ज़्यादा हर्डल है, आप लोग नहीं लिख सकते हो। अगर मैं अभी जितना देर में मैं यहाँ पे डील की हूँ आपको नहीं लग रहा होगा कि ये सारे क्वेश्चन टफ है। बस आपको समझना है, यूपीएससी के दिलों और दिमाग में आपको घुसना होगा, तभी आप इस तरीके के क्वेश्चंस को डील कर सकते हो, अदरवाइज़ फिर तो ये सबके लिए टफ है, है कि नहीं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में। उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब कीजिएगा तभी आप लोग को नोटिफिकेशन मिल पाएंगे ना, अदरवाइज़ फिर मिस हो जाता है। साथ ही ये सारे जो जितने भी एनालिसिस है, अगर डिस्कशन आपको अच्छे लग रहे हैं तो लाइक भी कीजिए। आगे G S three, G S four का भी कल हम लोग देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब के लिए, तब तक के लिए थैंक यू.